किसी राज्य से दोस्त बनाए का तो फेस्बूक, ट्वीटर, इमेन, यही करेंगे कि और भी कुछ करेंगे अज़ा कौन है महने भर में किसी दूसरे राज्य के पांच दस सेंटेंस इच सिख लिए हो दूसरे की भाषा के किस प्रदेश से हैं आप और क्या सिखा तेनु हूं है अरवा बड़िया और कोई हैं हैं और क्या सिखे और क्या सिखे कैसे सिखाया इन्होंने हमारा ओड़ी सिखा फॉल्म सर इंप्रूब किया आप ऐसे कोई है जिन्होंने कोई न कोई कोई दूसरे राज्य की भाषा के पांच साथ चीजे शिखने का प्रयास किया और सिख लिए आप बैटे बोटे को सर बेसिकली हम होर्स राइडिंग वाले हैं तो हम सारे होर्स राइडर सारे स्टेट के एक साथ रहते हैं तो हमने सर लगभक सारे भासावासों के इंटरेक्ट किया है उनके भासा में इस एक आद वाक्य बोलिए किसी और भाजा का सर तेलिगु में बोला जाता है जैसे किसी को हम पसंद करते हैं तो बोलते हैं नेनो नेको प्रेमिस तुना नो हाँ बताएड़ी सर मैं मध्यप्रदेश से आती हूं और मैंने तमिल में किसी को ग्रीट करना सीखा है हमारा देश इतना विविद्धाओं से भरा हुआ है जितना सीखें उतना कम है और जैसे जैसे देखने जानने समझने जाते हैं तो पता चलता है कि विविद्धाओं तो है लेकिन उसके साथ साथ हम सब को एक तामे बांधने वाला एक ऐसा मजबूत धागा है जो हमें भी कभी दिक्ता नहीं है आपने यहां अनुभव किया क्यों हो तुरंत कश्मीर के होंगे लेकिन तमिल नाडू के लोगों से मिले होंगे तो अपनापन महसूस हुआ होगा भारत जैसे देश को अगर मजबूत बनाना है और आगे ले जाना है तो उसके सबसे बड़ी ताकत है देश की एक ताम लोग कंत्र में विचार भिन्नता बहुत स्वाभावित है और तुंडे तुंडे मतिर भिन्ना यह तो हमारे सास्त्रों में पहले से माना गया है लेकिन एकता को कहीं भी खरोच ना आए अधिभाव को जीना परता है वरना हम लोग को जादत का है आपने देखा है कुछ बुराहिया कैसी आ गई है हमारे हां कुछ कहावत ऐसी है जो किसे ने किसी जाती या समाज के साथ जूड़ जाती है अब हम लवजवानों ने उससे बचना चाहिए ऐसी कोई चीज ठीक है किसी समय में किसी ने कहा होगा लेकिन वही कोई बेद बात के थोड़ा होता है हमारे देश की दूसरी विशेस्ता है जैसे एक है विविद्धता में एक था दूसरी विशेस्ता है कि हम परिवर्तन सिल समाज नित्यनूतन हम बदल करने के लिए तयार होते हैं हम वो लोग नहीं है कि बद ऐसा है तो ऐसा ही चलेंगे हमें बदलाव जरूरी लगा तो हमने बदलाव स्विकार कर दिया कि समायान उकुल जो परिवर्तन करते हैं वे जो रूढियों के गुलाम नहीं होते हैं वहीं प्रगजिक कर पाते हैं और कभी कभी रूढियां अंदस्वध्धा में परिवर्तित हो जाती है और समाज जीवन का जो सबस्बड़ा नुक्षान होता है इस अंदस्वध्धा की जंजिरों में जो लोग बंद है उसके कारण है और इसलिए नवजवानों का एदाई को बनता है अपने परिवार में भी अगर ऐसी कुछ मान लेता है तो धीरी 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 उसको समझाते समझाते उससे बहार लाना चाहिए अपने परिवार में अपने मित्रों के परिवार में अपने अडोस फोडोस में तो देश का युवार कितना बड़ाव कर सकता है कुछ काम ऐसे हैं कि जिसमें हमें कभी कभी लगता है कि सरकार करेगी क्या आपको लगता है कि यह सब चीजे जो बन गई है कि यह काम तो सरकार करेगी यह काम तो सरकार करेगी तो देश आगे बढ़ेगा क्या क्या ये देश हम लोगों की जिम्मेवारी नहीं है क्या एक चौराए पर खड़े हुए ट्राफिक पुलिस की जिम्मेवारी है कि ट्राफिक ठीक रहे कि वो वेहिकल को चलाने वाले की भी जिम्मेवारी है कि ट्राफिक ठीक रहे पैदल चलने वाली की जिम्मवारी है नहीं है, लेकिन हमारी हाँ क्या है, अगर मांडी दे कहीं ट्राफिक जाम हो गया, तो सब बोलेंगे, देखे वुँझे पुलिस वाला कहा है, पुलिस वाला क्या करता है यह जो हमारे देश में धाव बना है इसको बदलना चाहिए ऐसा नहीं है कि समाज में बडलाव के लिए धन खर्च नहीं होता है लोग काम नहीं करते हैं आज देश यहां तक इसलिए पहुंचा है कि बहुत लोग हैं समाज में ऐसे लोग हैं जिनके कामने चंबव हुआ है जिनको पदमस्री मिलता है उनके विशे में जानकरी पाने का प्रयास करते हैं आप लोग या तो सब भी हमारे राज में 5 को मिला, 6 को मिला, कुछ लोग यहां तक सिमीत हो जाते हैंगे, कुछ लोग इस बात में सिमीत हो जाते होंगे, कि हाँ, मैं इसको जानता हूँ मैं इसका सुना है. कभी कभार एक विद्यारथी मन ऐसे लोगों के लिए जानकारी पाने का प्रयास करना चाहिए. हमारे यहाँ एक बारत सरकार ने वेबसाइट शुरू की है. आप लोग तो सब गूगल गुरु वाले हैं न? आपका गुरु गुगल है न? तो कभी गुगल गुरु को पूछा है कि हमारे देश में सेना में जो भिन्द भिन्द प् और अब तक कितने वीरों ने बनिदान दिया है। उस पर पूरी डीटेल अभी रखी गई है। और मैं चाहूंगा कि हमारे हर स्कूल में हर कॉलेग में आप जहां हो वहां सब बेगाते हैं। बेग में जो को जानने का प्रयास करना çाए। वेबब साइट पर स्पेशली भारत सरकार ने वेबब साइट सब्सेट बनाइए। कि अब तक कितने कितने ऐसे हमारे बीर हैं जिन्होंने बनिदान लिया जिनको सरवोच्च सम्मान प्राप्त हुए हैं ऐसे कौन लोग है सिविलियन एवर्ड हो या बिल्टिक एवर्ड है हमारे देश में पुलीस के समन में एक्षबी बन गई है आप लोग भी उसके शिकार हुए हो लेकिन बहुत कम लोगों को मालूम है कि आजाध हिंदुस्तान में कि 33,000 पुलीसों ने बलिदान दिया है 33 था हुज़ा है किसी ने किसी की रक्षा के लिए किया है किसी की सिकुरिट के लिए भीरते हुए किया है लेकि उनके पति जो सम्मान का भाव चाहिए वो कभी-कभी हम लोग तत्कालिन तो हो जाता है कुछ हो जाता है तो कालिन तो मन में भाव जगता है लेकिन एक जो स्थाई भाव होना चाहिए उसका भाव देश के गवरों के प्रती देश के आत्पर सम्मान के प्रती एक निरंतर बना रहना चाहिए जिस सब हम क्रिकेट में वीजे प्राप्त करेंगे तो एक दम से भारत माता उचलने लग जाती है अमारे बीतर इतना इलप नहीं है देश के लिए कुछ से कुछ करने का इरादा लगातार बने रहना चाहिए आप देखते हैं कि देश में स्वच्छता के प्रती जाग रुपता ही है आप लोग भी केंप में हूँगे जरूर किसीने किसीने स्वच्छता के लिए आपके कान में कहा होगा अरे यह देखतु यहर क्या करता है कहा होगा न अ यदि यह हर परिवार का स्वभाव कैसे बने अ मैं जानता हूं कठील काम है मात्मा गांदी जी जीवन भर स्वच्छता के लिए बार बार कहते गए हैं लेकिन बनलावाने में समय लगता है अब 2019 में मात्मा गांदी के 150 वर्ष हो रहे हैं क्या गांदी का यह एक सपना स्वच्छ भारत का सपना हम हिंदुस्तान बादस्यों ने पूरा करना चेंग नहीं करना चेंग आप मैंसे कितने लोग हैं जो स्वच्छता के लिए अपने घर या परिशर के आश्माद में अपने गाउं में अपने शहर में अपने स्कूल में अपने कॉलेज में लीड करके टोली बनाएंगे और दो सब्ता में एक दिन बद स्वच्छता के लिए निकलना है कितने करेंगे तब करेंगे अइसा तो नहीं कि मुझे खुश करने के लिए नहीं नहीं परना कहीं आपको ऐसा लगता हो कि अगर यहां हाथ उठाने नहीं उठाएंगे तो कहीं प्रदान मंत्री निराष्ट न हो जाए आप करेंगे पक्का उसी प्रकार से जैसे हमारी हाँ पोलियों का खुरा खिलाने का कारकम आता है अब कई मापाय बेहने बेचारों को पता नहीं है कि यह बच्चों को लेकर जाना चाहिए हम टीवी देखते हैं एवर्टाइब्मेंट देखते हैं हम सोचल मेडिया मोबाइल फोन पर देखते हैं पता चलता है हाँ बैई पांच तारीक को फ़लानी चीज़ है लेकि कभी अमें विच्छार आता है कि यार यह अच्छा काम ह है चलो मैं भी दो घंटे लगा करके अड़ोस पड़ोस में बताऊंगा कि देखो भी आपके घर में बच्छा है कोई पॉलियों का खोड़ा खाना है चलो चलते हैं क्या कभी मन में आता है चाहिए यह जो हम इस प्रकार से कैंप में रहते हैं तो हमारे भीतर एक सहज आवाता है विवी दा उनको जानते हैं मित्र नहीं मिलते हैं उनकी मुसिबते जानते होंगे उनके जीवन के रीत रसम क्या है उसको साथ जानकारी पाई होगी है वैसे उनके जीवन में क्या मुसिबते हैं संकत क्या है यह भी उत्रा ही जानना बहुत आवश्या है कि मैं साथियों आज हमारे NCC के मित्रों का बड़ा अग्रह था देखिए इस बार आप बड़े भागवान लोग है किस लिए किस बात के लिए कि अरे यह को भागी की बात थोड़ी है कि प्रदान बंद्री का काव है देश के नाद्रिकों से बात करना उसकी जिम्मेवारी है कि सबसे बड़ी बात विये हैं कि जब हिंदुस्तान के हमारे एंशिचे के जवान यहां आते हैं एक ही देश के मुखिया हमारे रिपब्लिक देखे चिपके स्थोटे आप उस समय हैं जब एक साथ दस देश के लोगे हां यह एक प्रकार चाहिए दस साल का काम एक साल में हुआ है कि यह अपने आप में अपने आप में कुछ लोगों को ऐसी घटनाओं को समझते समझते चार से दिन निकल जाते हैं कि तदकाल उनको समझ नहीं आ रहा है क्या हो गया कि दुनिया में कोई लेख लेखेगा कोई बताएगा कि भारत में ऐसी घटना घटी तो उसके बांद वो सोचेंगा अच्छा यारू समय हमने तो कुछ छोचा ने यह जो समीत हुआ है और अश्यान कंट्रीज के दस देश सब्सक्राइब कि 20 सदी एश्या की सदी है कि कहते हैं कि यह जो समीत और यह अवसर था उस फाउंडेशन को बहुत मजबूत बनाने का एक अवसर था जिसका प्रभाव आने वाले दसकों तक रहने वाला है और उसमें भारत का अपना एक रुत्मा बना रहेगा और आप उस अवसर के भागीदार कि कितने बड़े हैं कि मैं एंसी सी के इस बार के जो योजग है डिफेंज बिनिस्ट्री के लोगों को बड़ा अभारी हूं परना हर बार क्या होता था हम आते थे रोबोट की तरह एक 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 जेगा पर जाते थे और उधर से निकलके फो आप लोगों से गप्पे गोश्टी करने का अफसर मिल गया आपसे बाप करने का अफसर मिला मुझे अच्छा लगा कल मैं एंसी सी के सारे नवजवानों को कल या परशुषाइज निया पर आप लोगों के बीच आने वाला हूं देश भर से जो कलाखार आई मेरे बगल में सब दुनिया के जो जो लोग बैटे थे मंच पे उनको इस बात की खुशी थी कि देड़ घंटे के भीतर भीतर भारत की कला संस्कुर्दी परंपराओं को अपने सामने से गुजरते हुए देखा कि उनके मंन इसके चबी बन गई योः बाहर बार पूसर ते ये क्या है योइस्य क्या करते हैं यह कपड़े इससे पेर पेहन पेहं पह tag नहीं होती या वहां गर्मी हूती है किसा इतनी इस ऑपर grid भारत को जानने की तो हमारे जिन कलंगार साथियों ने कि एक अच्छी चबी लेकर के दुनिया के हमारे महमान गए है और यह भारत को भौक काम आए कि समय प्रकार कम होना इतना बड़ा इवेंट कि किसी भी प्रकार के विग नके बिना पूरा होना आपने आपने बड़ी बाग होती है और कभी-कभी प्रकृती भी महरबान हो जाती है वेठन तो जादा थी तक जो आप मैंसे चार बजह उत्ते दून को पता है लेकिन बहुत-बहुत शुक्तामना है दोस्तों थैंक यू थैंक यू बहुत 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 भनेवाद मामनी विद्धार मक्डी जी